Hello everyone, welcome to Prakriti classes. I hope you all are doing well. तो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में हम hindi के एक और महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे जो कि आपका होगा class 7। इससे पहले hindi की छः क्लासेस हो चुकी हैं, तो जिन्होंने भी वो सभी क्लासेस नहीं देखी वो जाकर ज़रूर देखिए, सभी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। और ये जो hindi की सीरीज़ चल रही वो आपके shikshak varg 1, 2 और 3 सभी में काम आएंगी। और जो आपका cgtet जून में होने वाला है उसके लिए भी ये इंपॉर्टेंट है। और जो और जो आपका ctet होता है उसके ग्रामर पोर्शन जो कि आपका आता है पैसेज, जो 15 नंबर के आपके पूछे जाते हैं, उसके पैसेज में ही आपके ग्रामर पोर्शन में से क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। तो ये आपके ctet के लिए इंपॉर्टेंट है। और जो आपका cg vyapam में विभिन्न प्रकार के एग्जाम्स होते हैं उनके लिए भी ये जो hindi की सीरीज़ है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो लास्ट तक इसमें आप ज़रूर बने रहेंगे। और जिन्होंने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ आपको डेली बेसिस पर बिल्कुल फ्री क्लासेस प्रोवाइड की जा रही हैं और ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे शेयर कीजिए ताकि सभी को फ्री क्लासेस मिल सके। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट ज़रूर कीजिए। कमेंट करके ज़रूर बताएं कि, कि आपको क्लास कैसी लगी और आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। और जिन्होंने भी अभी तक हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया, टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्योंकि ये सभी प्रकार की पीडीएफ आपको वहाँ पर प्रोवाइड कर दी जाएंगी। तो अगर जिन्हें भी पीडीएफ चाहिए वो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं। तो आज की इस क्लास में हम पढ़ेंगे आपके hindi के इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो कि आपका है vaakya vichar. इससे आपके एग्जाम में हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अगर आपने इस टॉपिक को अच्छे से समझ लिया, अच्छे से पढ़ लिया, तो आपसे वाक्य से जितने भी क्वेश्चंस आएंगे आपसे अच्छे से बनने लगेंगे। तो जो वाक्य के बारे में लिखा गया उसमें आप देख सकते हैं vaakya rachna. वाक्य मनुष्य के विचारों की पूर्णता को प्रकट करने वाले पद समूह को वाक्य कहते हैं। जो भी आपके विचारों की पूर्णता को प्रकट करते हैं उसके ही पद समूह को वाक्य कहा जाता है। पहले हम इसकी थ्योरी पढ़ लेंगे पूरे डिटेल से, उसके बाद इससे जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं उन्हें भी हम पढ़ेंगे। तो लास्ट तक आप ज़रूर बने रहेंगे। इसमें आगे आप देख सकते हैं जीवन में वाक्य का महत्व अपनी भावों की अभिव्यक्ति के लिए होता है। एक वाक्य की पूर्णता के लिए आवश्यक है उसका उद्देश्य और विधेय। ये दोनों पॉइंट्स भी आप इसमें याद रखें कि जो उद्देश्य और विधेय है वो इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपसे एग्जाम में इस प्रकार के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये जितने भी पॉइंट्स यहाँ पर बताए जा रहे हैं वो सभी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। किसी भी पॉइंट से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। आगे आप इसमें देख सकते हैं वाक्य का मतलब ही होता है किसी वाक्य में कुछ लिखा गया होगा और उसके बारे में पूछा जाएगा कि ये कौन सा वाक्य है। इसी प्रकार के आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब जो उद्देश्य है उसके बारे में आप इसमें देख सकते हैं। जो उद्देश्य के बारे में आपका लिखा गया कि वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा गया हो उसे उद्देश्य कहते हैं। जिसके बारे में भी किसी चीज़ का उल्लेख किया हो उसे ही आप उद्देश्य कहते हैं। आगे आप इसमें देख सकते हैं इसके अंतर्गत कर्ता तथा कर्ता विस्तार आते हैं, जैसे कि विशेषण, संबंध बोधक, भावबोधक, ये सभी चीज़ें आपके कर्ता एवं कर्ता के अंतर्गत आते हैं। इसमें आगे भी आप देख सकते हैं कि क्रिया के साथ कौन अथवा किसने लगाकर प्रश्न करने पर उत्तर उद्देश्य होता है। क्रिया के साथ किसी भी प्रकार का जो हम कौन, किसने इस प्रकार के जो शब्द लगाकर एक वाक्य बनाते हैं वो भी आपके उद्देश्य के अंतर्गत ही आता है। तो ये सभी चीज़ें आपके उद्देश्य के अंतर्गत आती हैं। अब आगे आप विधेय के बारे में देख सकते हैं। जो विधेय होता है आपका, उसमें लिखा गया है कि उद्देश्य के विषय में जो कुछ कहा जाए उसे विधेय कहते हैं। जो उद्देश्य होता है उसके बारे में हम जो कुछ भी लिखते हैं उसे हम विधेय कहते हैं। जैसे इसके अंतर्गत आ जाते हैं आपके क्रिया, क्रिया विस्तार, कर्म और क्रम विस्तार, ये सभी चीज़ें आपके विधेय के अंतर्गत आते हैं। तो ये भी पॉइंट्स आप इसमें याद रखेंगे। आपसे एग्जाम में ये सभी चीज़ें भी पूछ ली जाती हैं कि विधेय के अंतर्गत कौन से वाक्य आते हैं, तो ये सभी चीज़ें आप इसमें याद रखें कि विधेय के अंतर्गत आ जाता है आपका क्रिया, क्रिया विस्तार, कर्म और कर्म विस्तार। अब क्रिया के साथ कब, कहाँ, कितना, कैसे और क्यों लगाकर प्रश्न करने से उत्तर में विधेय का विस्तार आता है। अगर हम किसी भी क्रिया के साथ कब, कहाँ, कितना, कैसे और क्यों लगाकर प्रश्न करेंगे तो इसमें विधेय का विस्तार आता है। और यही चीज़ हमने उद्देश्य के बारे में पढ़ा। इसमें आपने देखा कि क्रिया के साथ कौन अथवा किसने लगाकर जो प्रश्न करने पर उत्तर होता है वो आपका उद्देश्य कहलाता है। तो ये दोनों पॉइंट्स आप इसमें याद रखें। उद्देश्य के साथ आएगा आपका क्रिया के साथ कौन और किसने, और जो बाकी बच जाते हैं आपके वो विधेय के अंतर्गत आ जाएंगे। जैसे कि आपका हो जाएगा क्रिया के साथ कब, कहाँ, कितना, कैसे और क्यों लगाकर इसे आप विधेय बना देते हैं। तो ये सभी पॉइंट्स आप इसमें याद रखेंगे। आगे आप इसमें देख सकते हैं जो विधेय के बारे में लिखा गया है, वाक्य की न्यूनतम इकाई पद है। ये भी पॉइंट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये डायरेक्ट आपके एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है कि वाक्य की न्यूनतम इकाई कौन सी होती है, वो होती है आपकी पद। इसे भी आप याद रखेंगे। अपने भावों की अभिव्यक्ति के लिए जीवन में वाक्य का महत्व है। वाक्य में पद क्रम पहले कर्ता, फिर कर्म, फिर क्रिया होता है। जो आपका वाक्य होता है उसके जो पद क्रम होते हैं उसमें सबसे पहला आपका आ जाता है कर्ता, उसके बाद आता है आपका कर्म, उसके बाद आती है क्रिया। तो ये जो क्रम है उसे भी आप याद रखेंगे। क्रम से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट आप इसमें देख सकते हैं, अब इसमें देखेंगे आप पदबंध के बारे में। पदबंध के अंतर्गत लिखा गया है कि वाक्य के उस भाग को जिसमें एक से अधिक पद परस्पर जुड़कर अर्थ तो देते हैं किंतु पूरा अर्थ नहीं देते, वो कहलाते हैं पदबंध या वाक्यांश। इसे ही आप वाक्यांश भी कहते हैं। ये पॉइंट्स भी आप इसमें याद रखेंगे कि पदबंध को ही वाक्यांश के नाम से भी जाना जाता है। जो एक से अधिक पद आपस में जुड़कर एक अर्थ तो देते हैं लेकिन पूरा अर्थ नहीं देते, उसे ही पदबंध या वाक्यांश कहा जाता है। जैसे इसमें आप देख सकते हैं कि संज्ञा पदबंध, संज्ञा पदबंध के अंतर्गत आता है।
जैसे कि उदाहरण में आप देख सकते हैं संज्ञा पदबंध, वाक्य में संज्ञा का काम करने वाला पद समूह, जैसे कि इसमें देख सकते हैं भारत के प्रधानमंत्री, गोली से घायल सैनिक, मिट्टी का तेल, ये सभी एक परस्पर जुड़कर अर्थ तो दे रहे हैं लेकिन पूरा अर्थ नहीं दे रहे हैं, यही आपका कहला जाएगा पदबंध या वाक्यांश। तो ये सभी चीज़ें आप पदबंध के बारे में याद रखेंगे। अब नेक्स्ट आप इसमें देख सकते हैं उपवाक्य। उपवाक्य के अंतर्गत इसमें आप देख सकते हैं जिसे क्लॉज भी कहते हैं। जिन क्रियायुक्त पदों में आंशिक भाव व्यक्त होता है उसे उपवाक्य कहते हैं। जिसमें आंशिक भाव व्यक्त होता है मतलब कि थोड़ा सा ही भाव व्यक्त हो उसे आपका उपवाक्य कहा जाता है। इसमें आप देख सकते हैं जैसे कि पहला आपका हो जाएगा संज्ञा उपवाक्य। यह उपवाक्य जो प्रधान या मुख्य उपवाक्य की संज्ञा या कारक के रूप में सहायता करे उसे संज्ञा उपवाक्य कहते हैं। जो भी आपके उपवाक्य हैं उसमें जो मुख्य उप उपवाक्य होंगे, जो आपके मुख्य उपवाक्य होंगे उसमें जो संज्ञा और कारक के रूप में सहायता करे उसे ही संज्ञा उपवाक्य कहा जाता है। यदि यह अधिकांश की या जो से प्रारंभ होता है, ये ये दोनों पॉइंट्स आप इसमें याद रखें, की और जो से प्रारंभ होता है वही आपका उपवाक्य कहलाएगा, मतलब कि संज्ञा उपवाक्य कहलाएगा। तो ये पॉइंट आप इसमें याद रखेंगे। आगे आप इसमें देख सकते हैं उदाहरण, आप इसमें देख सकते हैं, उदाहरण के माध्यम से आप ज़्यादा अच्छे तरीके से समझेंगे। जैसे उदाहरण में आप देख सकते हैं, मैं जानता हूँ कि तुम आलसी हो, यहाँ पर की आ रहा है तो ये आपके संज्ञा उपवाक्य से संबंधित रखेगा। आगे आप इसमें देख सकते हैं विद्वानों का मत है कि सत्य की सदैव विजय होती, इसमें भी की आ रहा है। यही कारण है जो मैं बीमार पड़ गया, मैं नहीं जानता कि यहाँ कि यह कहाँ है। तो जैसे ये सभी जो की पॉइंट्स हैं इन्हें आप याद रखेंगे तो इनसे ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन आपसे बनने लगेंगे। तो जो उपवाक्य है उसमें आप की और जो को याद रखेंगे, आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, तो इन्हें आप याद रखेंगे। जिस भी वाक्य में आपके की और जो आए वो आपके संज्ञा उपवाक्य के अंतर्गत आएंगे। तो इतने पॉइंट्स आप इसमें याद रखेंगे। अब आगे आप इसमें देख सकते हैं जो आपका विशेषण उपवाक्य है, इसमें कौन-कौन से शब्द आते हैं उसे भी आप नोट कर लेंगे। यह शब्दों का वह समूह है जो अपना एक उद्देश्य तथा विधेय रखे तथा विशेषण का कार्य करे। इसमें प्रधान उपवाक्य जो आते हैं सो और वह आते हैं। जो की पॉइंट्स हैं उन्हें ही आप ज़्यादा अच्छे से याद रखें क्योंकि इनसे ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे इसमें आपने देखा कि सो और वह, और जो संज्ञा उपवाक्य थी उसमें आपने देखा था की और जो। तो इस प्रकार के जो की पॉइंट्स हैं उन्हें आप याद रखेंगे। और विशेषण उपवाक्य में आपका हो जाएगा सो और वह। जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं एग्जाम्पल में, वह कुत्ता जिसके शरीर पर काले धब्बे हैं मेरा है, वह यहाँ पर आ रहा है तो ये आपका विशेषण उपवाक्य होगा। नेक्स्ट इसमें देख सकते हैं, मैंने कहा कि तुमने यह कलम खरीदी है जो बाजार में सबसे सस्ती है। तो ये सभी की पॉइंट्स आप इसमें याद रखेंगे, इनसे ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। एग्जाम्पल्स में आप देख सकते हैं जो सो और वह है वो इसमें दिया गया है। अब नेक्स्ट इसमें आप देख सकते हैं क्रिया विशेषण उपवाक्य।
क्रिया विशेषण उपवाक्य के अंतर्गत लिखा गया कि जो उपवाक्य किसी क्रिया की विशेषता बताता है उसे क्रिया विशेषण उपवाक्य कहते हैं। जो किसी भी उपवाक्य की क्रिया की विशेषता बताए उसे क्रिया विशेषण उपवाक्य कहते हैं। जैसे जहाँ जहाँ वह जाता है मैं भी वहाँ जाता हूँ। जब पानी बरसता है तब मेंढक बोलते हैं। जहाँ सज्जनों का सम्मान होता है वहाँ लक्ष्मी निवास करती। मतलब कि एक उपवाक्य के साथ किसी की विशेषता बताई जा रही है। जहाँ जहाँ वह जाता है मैं भी वहाँ पर जाता हूँ, तो इसकी वह विशेषता बता रहा है। जैसे कि जब पानी बरसता है तब मेंढक बोलते हैं, पानी के साथ साथ मेंढक की विशेषता बताई जा रही है। तो ये सभी चीज़ें क्रिया विशेषण उपवाक्य के अंतर्गत आती है। तो ये सभी चीज़ें आप इसमें याद रखेंगे। अब जो पदबंध और उपवाक्य में अंतर होता है उसे आप देख सकते हैं। पदबंध में क्रिया नहीं होती, इस कारण आंशिक भाव देता है, जबकि उपवाक्य में उपस्थित होती है और पूर्ण अर्थ देता है। जो आपका पदबंध है वो आपका आंशिक भाव देगा, जबकि उपवाक्य है वो क्रिया में उपस्थित होती है और वो पूर्ण अर्थ देता है। तो ये सभी चीज़ें आप इसमें याद रखेंगे। नेक्स्ट आप इसमें देख सकते हैं द्विअर्थी वाक्य। अब द्विअर्थी वाक्य के बारे में आप देखेंगे, ऐसे वाक्य जो दो अर्थ प्रकट करे उसे द्विअर्थी वाक्य कहते हैं। जैसे कि पहला अर्थ होता है मूल अर्थ और दूसरा अर्थ होता है सांकेतिक अर्थ। एक आपका होगा मूल अर्थ और, और दूसरा आपका होगा सांकेतिक अर्थ। तो जो द्विअर्थी वाक्य होते हैं वो मूल अर्थ और सांकेतिक अर्थ के मेल से ही बनते हैं, तो इसे ही आपका द्विअर्थी वाक्य कहा जाता है। जैसे आप एग्जाम्पल देख सकते हैं, समय के साथ महादेव बूढ़ा हो गया, तो ये आपका हो जाएगा मूल अर्थ और और एक आपका हो जाएगा सांकेतिक अर्थ। तो दोनों के मेल से ही आपका द्विअर्थी वाक्य बना है। समय के साथ महादेव बूढ़ा हो गया, ये दोनों अलग अलग वाक्य हैं, तो इनसे ही मिलकर आपका द्विअर्थी वाक्य बना। अब आप देख सकते हैं आगे वाक्य के जो भेद होते हैं ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इनसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे आप इसमें देख सकते हैं वाक्य के भेद होते हैं, दो आधारों पर बांटा गया है इन्हें। अगर आपसे पूछा जाए कि वाक्य के भेद कितने होते हैं तो हिंदी के संपूर्ण वाक्यों को दो आधार पर बांटा गया है। तो आपको बताना है कि दो जो वाक्य के भेद होते हैं वो दो होते हैं। सबसे पहले आप इसमें देख सकते हैं अर्थ के आधार पर आपके होते हैं आठ प्रकार और रचना के आधार पर होते हैं तीन प्रकार। अगर आपसे पूछा जाए कि वाक्य के अर्थ के आधार पर कितने प्रकार होते हैं तो आपको बताना है कि आठ प्रकार, और अगर रचना के आधार पर पूछा जाए तो तीन प्रकार बताने हैं। अगर आपको संपूर्ण वाक्यों के आधार पर कितने प्रकारों में बांटा गया या अगर आपसे पूछा जाए तो आप बताएं कि दो प्रकार। तो इन सभी पॉइंट्स को आप देख लेंगे, नोट कर लेंगे, तो कि अलग-अलग आधार पर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जैसे आप देख सकते हैं अर्थ के आधार पर आठ प्रकार के होते हैं। इसमें कि आप इसमें देख सकते हैं विधिवाचक वाक्य, निषेधवाचक वाक्य, आज्ञादायक वाक्य और प्रश्नवाचक वाक्य। फिर नेक्स्ट आप इसमें देख सकते हैं विस्मयवाचक वाक्य, संदेहवाचक वाक्य, फिर आपका आ जाएगा इच्छावाचक वाक्य, फिर आपका आ जाएगा संकेतवाचक वाक्य। तो ये सभी चीज़ें आप इसमें याद रखेंगे। ये आपका विस्मयवाचक वाक्य है तो इसे आप करेक्ट कर लेंगे। ये आपका है विस्मयवाचक वाक्य और ये आपका इच्छावाचक वाक्य और ये आपका निषेधवाचक वाक्य।
अब जो रचना के आधार पर आपके तीन प्रकार के वाक्य हैं उसे आप देख सकते हैं। पहला आपका होता है साधारण वाक्य या सरल वाक्य, इसे आप करेक्ट कर लेंगे, ये आपका सरल वाक्य है। थोड़ी बहुत प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई तो इसे आप करेक्ट कर लेंगे, ये आपका हो जाएगा सरल वाक्य। फिर आपका आ जाएगा दूसरे नंबर पर आपका आ जाएगा मिश्र वाक्य, ये आपका मिश्र वाक्य है। फिर लास्ट जो आपका बचेगा वो है आपका संयुक्त वाक्य। तो जितने भी आपके रचना के आधार पर वाक्य हैं वो आपके हैं ये तीन प्रकार के, साधारण वाक्य, मिश्र वाक्य और संयुक्त वाक्य। तो ये सभी प्रकारों को आप याद रखेंगे। अब इन्हीं प्रकारों के बारे में हम आगे डिटेल से पढ़ते हैं एक एक करके, क्योंकि इनसे ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जो अर्थ के आधार पर आपके आठ प्रकार के वाक्य बताए गए हैं, इसमें आप सबसे पहले देखेंगे विधिवाचक वाक्य के बारे में। जिस वाक्य में स्वीकार्यता का बोध हो, जिस वाक्य में किसी बात के होने का भी बोध हो, वे विधिवाचक वाक्य होती है। उसके अंत में चाहिए प्रकार की क्रिया लगती है, तो इसे भी आप याद रखेंगे, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऐसे की पॉइंट्स को आप याद करते हुए चलेंगे क्योंकि यही आपके एग्जाम में आपको क्वेश्चन बनाने के लिए हेल्प करेंगी। जैसे आप एग्जाम्पल्स के थ्रू इसे समझ सकते हैं, जैसे सबको अपना काम समय पर पूरा करना चाहिए, मैं खाना खा चुका हूँ। तो इसमें आप देख सकते हैं चाहिए जैसे जो शब्द हैं वो आपके विधिवाचक शब्द के अंतर्गत आएंगे। तो ये सभी चीज़ें आप इसमें याद रखेंगे और ये आपके cg vyapam में किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस हैं, तो इन्हें आप जो जितने भी एग्जाम्पल्स हैं यहाँ पर वो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो सभी को अच्छे से आप याद रखेंगे और समझते हुए चलेंगे। तो इसमें आप देख सकते हैं जिसमें किसी बात के होने का बोध हो, जिसमें स्वीकार्यता का बोध हो, तो वो सभी चीज़ें, और जिसमें चाहिए जैसे क्रिया का उपयोग हो, वो आपका आ जाएगा विधिवाचक वाक्य के अंतर्गत। अब नेक्स्ट आप इसमें देख सकते हैं निषेधवाचक, इसे आप करेक्ट कर लेंगे, ये आपका है निषेधवाचक वाक्य। इसमें आप देख सकते हैं जहां किसी कथन में नकारात्मकता का बोध हो, जिस वाक्य से नकारात्मकता या न होने का भाव उत्पन्न हो, जैसे हमने खाना नहीं खाया, हम बाजार नहीं गए। इसमें आप देख सकते हैं कि नकारात्मकता का भाव उत्पन्न हो रहा है ना कि न होने का भाव उत्पन्न हो रहा है। तो ये सभी चीज़ें आपके निषेधवाचक वाक्य के अंतर्गत आएंगी। नी से आप नहीं को याद रख सकते हैं, तो इस प्रकार से आप इसे याद रख सकते हैं। जहाँ पर भी नहीं जैसे शब्द दिखने को मिले आपको, वो आपके निषेधवाचक के अंतर्गत आएंगे। तो ये सभी चीज़ें आप इसमें याद रखेंगे। अब आगे आप इसमें देख सकते हैं जितने भी यहाँ पर एग्जाम्पल्स दिए गए हैं वो आपके किसी ना किसी cg vyapam के एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस हैं, तो उन्हें आप याद रखेंगे। सिर्फ ये एग्जाम्पल्स नहीं है, ये आपके प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चंस हैं, तो इन्हें आप याद रखेंगे। नेक्स्ट आप इसमें देख सकते हैं आज्ञावाचक वाक्य, जैसे कि जहाँ किसी कथन में आदेश का बोध हो, आदेश का बोध हो, वो आपका आ जाएगा आज्ञावाचक के अंतर्गत। ऐसे वाक्य जो आदेश या आज्ञा संबंधी अर्थ को बोध कराए, जैसे कि तुम जाओ, आदेश देना ही इसमें आज्ञावाचक, मतलब कि आप किसी को आज्ञा दे रहे हैं, आज्ञा से ही आप समझ सकते हैं कि जिस भी वाक्य में आपको आज्ञा जैसे शब्द देखने को मिले वह आपके हो जाएंगे आज्ञावाचक वाक्य। जैसे कि तुम पढ़ो, फूल मत तोड़ो, अच्छा अब तुम घर जाओ, जिसमें भी किसी के बारे में आज्ञा का उल्लेख हो वो आपका आ जाएगा आज्ञावाचक वाक्य के अंतर्गत। तो ये सभी पॉइंट्स आप इसमें याद रखेंगे। आगे आप इसमें देख सकते हैं प्रश्नवाचक। प्रश्नवाचक आपका बहुत ही ईजी होता है, जैसे कि जिसमें क्वेश्चन मार्क लगा हो उसे आप आसानी से समझ सकते हैं कि आपका ये प्रश्नवाचक वाक्य होगा। जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं जहाँ किसी कथन में प्रश्न वाक्य दिया हो अथवा प्रश्नवाचक का भाव हो, जिन वाक्यों में प्रश्न पूछे जाने का बोध हो, जैसे कि तुम क्या खा रहे हो, जिसमें क्या, कौन, इस प्रकार के जो शब्द आपको देखने को मिले वो आपके हो जाएंगे प्रश्नवाचक वाक्य। कार कौन चला रहा है, वह पढ़ता है या मजाक करता है, इसमें भी किसी भी प्रकार के प्रश्न पूछने का उल्लेख हो वो आपका आ जाएगा प्रश्नवाचक वाक्य। अब नेक्स्ट आप इसमें देख सकते हैं विस्मयवाचक वाक्य। विस्मयवाचक वाक्य है ये, इसे आप करेक्ट कर लेंगे। आज का ये जो लेक्चर है उसमें थोड़ी सी प्रिंटिंग मिस्टेक है तो आप थोड़ा सा उसे करेक्ट करते हुए चलेंगे। तो इसमें आप देख सकते हैं जहाँ किसी कथन में विस्मयादिबोधक शब्द दिया गया हो, जिस वाक्य में दुख, शोक, विस्मय का भाव होता हो, जिसमें आप देख सकते हैं दुख, शोक, विस्मय का भाव हो, वो आपका हो जाएगा विस्मयादिबोधक वाक्य, वो आपका हो जाएगा विस्मयवाचक वाक्य। जैसे इसमें आप देख सकते हैं आह कितना सुहाना मौसम है, तुमने कितना अच्छा काम किया, मुझे खबर ही नहीं थी, ओह तुमने देर रात तक पढ़ाई की। जो इस प्रकार के आप शब्द देख रहे हैं, जो ये आपका चिन्ह है, यही आपका विस्मयादिबोधक चिन्ह होता है। तो इससे आप समझ जाएंगे कि ये आपका हो जाएगा विस्मयवाचक वाक्य। तो ये जो की पॉइंट्स है इसे आप याद रखेंगे, इससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन अच्छे से बनेंगे। नेक्स्ट आप इसमें देख सकते हैं संदेहवाचक वाक्य। जहाँ किसी कथन में किसी कार्य के होने की संभावना हो उस वाक्य से संदेह का भाव उत्पन्न हो, जैसे कि उसने खा लिया होगा। इसमें ये आपको कंफर्म नहीं है कि उसने खाया होगा या नहीं खाया होगा, इसमें किसी संदेह की संभावना उत्पन्न हो रही, तो यही आप इसमें समझ जाएंगे कि संदेह वाक्य इसे ही कहा जाता है। तो इस प्रकार के जो शब्द होंगे वो आपके संदेहवाचक वाक्य के अंतर्गत आएंगे। अब आप इसमें देख सकते हैं इच्छावाचक वाक्य, जहाँ किसी कथन में अपनी इच्छा बताई जाए, जिस वाक्य में इच्छा अथवा शुभकामना का बोध होता है, जैसे भगवान तुम्हारा भला करे, नव वर्ष मंगलमय हो, जिसमें किसी भी शुभकामनाएं के बारे में दिया गया हो। किसी को जैसे हम बधाई देते हैं तो ये सभी जो चीज़ें होती है वो आपके इच्छावाचक के अंतर्गत आएंगी, और जिसमें खुद की इच्छा प्रकट हो वो आपका इच्छावाचक वाक्य कहलाएगा। तो ये सभी चीज़ें आप इसमें याद रखेंगे। नेक्स्ट आप इसमें देख सकते हैं संकेतवाचक वाक्य, जहां एक कथन दूसरी कथन पर निर्भर हो, जहां एक वाक्य दूसरे की संभावना पर निर्भर हो। जैसे वाक्य किसी अन्य कार्य के होने अथवा न होने की जो संकेत करता है, वो आपका हो जाएगा संकेतवाचक वाक्य। जैसे एग्जाम्पल से आप समझ सकते हैं, जैसे जो पढ़ेगा वह पास होगा, अगर जो पढ़ेगा वही पास होगा। तो इसी प्रकार से एक कथन दूसरी कथन पर निर्भर हो गया तो यही आपका संकेतवाचक वाक्य कहलाएगा। यदि आप मुझे बुलाए होते तो मैं अवश्य आता, पानी न बरसता तो धान सूख जाता। तो एक कथन होगा वो दूसरे कथन पर निर्भर होगा, वही आपका संकेतवाचक वाक्य कहलाएगा। जैसे कि जो पढ़ेगा वही पास होगा, अगर वो पढ़ेगा तभी वो पास होगा। जैसे कि आप मुझे बुलाए तो मैं अवश्य आता, यदि पानी बरसता तो धान सूख जाता, यदि तुम परिश्रम करते तो अवश्य उत्तीर्ण होते। तो ये सभी चीज़ें आपके संकेतवाचक वाक्य के अंतर्गत आएंगे। जो अर्थ के प्रकार थे, जो कि आठ प्रकार थे, उसके बारे में हमने देखा। अब आप देख सकते हैं इसमें जो रचना के आधार पर जो आपके तीन प्रकार हैं उसके बारे में आप देख सकते हैं, जिसमें सबसे पहला आपका प्रकार है सरल अथवा साधारण वाक्य। इसके अंतर्गत आप देख सकते हैं जो आपका सरल वाक्य होता है या साधारण वाक्य, उसमें लिखा गया है कि जिस वाक्य में केवल एक ही क्रिया, मतलब कि क्रिया को ही आप विधेय के नाम से जानते हैं, जो जिसमें एक ही क्रिया एक ही कर्ता हो उसे सरल वाक्य कहते हैं। जो आपका क्रिया होता है उसे भी विधेय कहा जाता है और जो कर्ता होता है उसे ही उद्देश्य कहा जाता है। तो उन दोनों के जो वाक्य से मिलता है वो आपका होता है सरल वाक्य। इसमें आप देख सकते हैं राम हिंदी पढ़ता है, वह घर पहुंच गया है। तो ये सभी आपके साधारण वाक्य के अंतर्गत आएंगे। आगे आप इसमें देख सकते हैं जो मिश्र वाक्य है उसमें लिखा गया है कि जिस वाक्य में एक सरल वाक्य के अतिरिक्त उसके अधीन अन्य वाक्य जैसे कि आश्रित या उपवाक्य होते हैं तो उसे मिश्र वाक्य कहते हैं। जैसे जहाँ कथन में एक उद्देश्य हो और उससे संबंधित कई विधेय हो, जिसमें एक उद्देश्य होता है और जिसमें कई विधेय हो, वो आपका हो जाएगा मिश्र वाक्य। जैसे इसमें हो जाएगा आपका जो, जिसको, जिससे, की, क्योंकि, जहाँ, ज्यों ही, जब, जैसा, ताकि, इतना, जैसे जैसे, ये सभी जो आपके हैं आदि संयोजक शब्दों से सहायक वाक्य में जुड़ा हुआ होता है, वही आपका मिश्र वाक्य कहते हैं। किसी भी मिश्र वाक्य में अगर आपको ये सभी की पॉइंट्स देखने को मिले तो वो आपका मिश्र वाक्य का उदाहरण होगा। तो ये सभी की पॉइंट्स को आप इसमें याद रखेंगे। इसमें यही कहा गया है कि अगर जो उद्देश्य है मतलब कि कर्ता, एक उद्देश्य हो मतलब कि एक कर्ता हो और उससे संबंधित कई प्रकार की क्रियाएं हों, ये जो सभी हैं वो आपकी क्रियाएं हैं। तो अगर एक वाक्य में विभिन्न प्रकार की आपको क्रियाएं देखने को मिले तो वो आपका हो जाएगा मिश्र वाक्य। आगे आप इसमें देख सकते हैं, जैसे उदाहरण के माध्यम से आप समझ सकते हैं, यह वही आदमी है जिसको हमने कल देखा था। ये आपका हो जाएगा मुख्य भाग और ये आपका हो जाएगा आश्रित भाग। वह मनुष्य, वह कौन सा मनुष्य है जिसने महाप्रतापी राजा भोज का नाम न सुना हो। जैसे ये आपका हो जाएगा मुख्य भाग और ये है आपका आश्रित वाक्य। जैसे जो जिसको है वो है आपका क्रिया, इसमें विभिन्न प्रकार की क्रिया पाई जाएगी तो यही आपका हो जाएगा मिश्र वाक्य। वह यही आदमी है जिसको हमने कल देखा था। तो जिसको भी जहाँ पर आए, ये आपकी जितनी भी प्रकार की क्रिया है, जैसे जिसमें जिसने आया, जहाँ आया, की आया, तब वह, ये सभी चीज़ें जो हैं वो आपकी क्रिया के अंतर्गत आएगी। जिसमें विभिन्न प्रकार की क्रियाएं आती हों वो आपकी हो जाएंगी मिश्र वाक्य। तो ये सभी चीज़ें आप इसमें याद रखेंगे। आगे आप इसमें देख सकते हैं संयुक्त वाक्य। संयुक्त वाक्य के अंतर्गत लिखा गया है कि जिस वाक्य में साधारण अथवा मिश्र वाक्यों का मेल संयोजक अवयवों द्वारा होता है उसे आपका संयुक्त वाक्य कहा जाता है। इस वाक्य में एक से अधिक उद्देश्य होते हैं तथा एक से अधिक विधेय होते हैं। तो इसमें आप ये सभी पॉइंट्स याद रखेंगे जिसमें एक से अधिक मतलब कि बहुत सारे उद्देश्य भी होंगे और बहुत सारे विधेय भी होंगे, मतलब कि कर्ता और क्रिया दोनों ही बहुत से प्रकार के होंगे। जैसे कि इसमें आप देख सकते हैं जो प्रायः और किंतु अथवा या व लेकिन परंतु फिर भी इसलिए जैसे शब्द जुड़े होते हैं वो आपके हो जाएंगे संयुक्त वाक्य। तो ये सभी की पॉइंट्स आप इसमें याद रखेंगे। उदाहरण आप इसमें देख सकते हैं, जैसे कि मैं रोटी खाकर लेटा कि पेट में दर्द होने लगा और दर्द इतना बढ़ गया कि डॉक्टर बुलाना पड़ा। आप इसमें देख सकते हैं विभिन्न प्रकार के क्रिया और कर्ता यहाँ पर दिए गए हैं। उदाहरण से आप समझ सकते हैं, करो या मरो, मैं आया और वह गया, वह गरीब है लेकिन ईमानदार है, राम बिल्कुल नहीं पढ़ा इसलिए फेल हो गया, छात्र पढ़ते हैं और अध्यापक उन्हें देखते हैं, सुबह हुई और वहाँ चहल पहल शुरू हो गई। तो जो इसमें आप देख सकते हैं जो, प्राय, या, वह, परंतु, फिर, तो यही सभी चीज़ें इसमें दी गई हैं। तो यही आपका हो जाएगा संयुक्त वाक्य, जिसमें अनेक क्रियाएं और कर्ता मौजूद हों वो आपके हो जाते हैं संयुक्त वाक्य। तो इस प्रकार से ये सभी चीज़ें आप इसमें याद रखेंगे। अब जो वाक्य के तत्व हैं उसके बारे में आप देखेंगे। वाक्य के तत्व होते हैं छह प्रकार के तत्व होते हैं, इसे भी आप याद रखेंगे, ये भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे कि आकांक्षा वाक्य के एक पद को सुनकर दूसरे पद को जानने की इच्छा ही आकांक्षा है। जैसे राम काम करता है, इस वाक्य को सुनकर यह जिज्ञासा होती है कि राम क्या करता है। राम करता है, तो इस वाक्य को सुनकर ये आपके मन में जिज्ञासा उत्पन्न होगी कि राम आखिर करता क्या है। तो यही मतलब कि दूसरे पद को जानने की इच्छा ही आपकी आकांक्षा कहलाती है। जो राम क्या करता है वो आपके आकांक्षा वाक्य के अंतर्गत आएगा। नेक्स्ट आप इसमें देख सकते हैं जो आपका योग्यता के आधार पर इसे बांटा गया है। जो योग्यता है इसमें योग्यता पदों के अर्थ व्यक्त करने की जो क्षमता होती है उसे योग्यता कहते हैं। जैसे वह डंडे से नाव खेता है, डंडा और नाव के बीच में जो योग्यता है वही आपका योग्यता पद हो जाएगा। इस वाक्य में योग्यता का अभाव है, इसमें डंडे के स्थान पर पतवार शब्द रखने पर योग्यता की पूर्ति हो जाती। अगर डंडे की जगह आपका पतवार शब्द रखा हुआ होता तो इसमें जो शब्द है वो पूर्ण हो जाती।
तो यही चीज़ें इसमें दी गई हैं। आगे आप इसमें देख सकते हैं आसक्ति या सन्निधि। आकांक्षा और योग्यता युक्त पदों की निकटता ही आसक्ति है। जैसे एक वाक्य के प्रत्येक शब्द का उच्चारण एक स्थान एवं एक समय पर ही होने पर अभिष्ट अर्थ की प्राप्ति होती, जैसे पूरे शब्दों को एक साथ कहना। जैसे स्त्रियां मंगल गीत गा रही है, ये आपका गलत हो जाएगा। स्त्रियां मंगल गीत गा रही ये आपका सही हो जाएगा। किसी भी वाक्य को पूरे शब्दों के साथ एक प्रकार से कहना, यही आपका जो आसक्ति या सन्निधि है वो आपका हो जाएगा। आप इस प्रकार से किसी भी शब्द को नहीं बोल सकते, ये आपका गलत होगा। पूरे मिलाकर किसी वाक्य का आप जब उच्चारण करते हैं वो आपका हो जाएगा बिल्कुल आसक्ति या सन्निधि वाक्य। तो ये सभी चीज़ें आप इसमें याद रखेंगे। अब आगे आप पद क्रम के बारे में देख सकते हैं। एक एक पॉइंट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सभी आपके एग्जाम में पूछे गए पॉइंट्स हैं, तो सभी को आप अच्छे से देखेंगे और लास्ट तक ज़रूर बने रहेंगे, क्योंकि लास्ट में हम इनके इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ को सॉल्व करेंगे। पद क्रम के अंतर्गत आप देख सकते हैं जो वाक्य में प्रयुक्त सभी शब्दों की विधिवत स्थापना होती है वही आपका क्रम होता है। जैसे रोटी मैंने खाई, ये गलत है, मैंने रोटी खाई, ये सही हो जाएगा। मतलब किसी भी चीज़ों को आप अरेंज करके लिखेंगे तो वही आपका पद क्रम कहलाता है। किसी भी वाक्य को आप गलत तरीके से उच्चारण करेंगे तो वो आपका पद क्रम के अंतर्गत नहीं आएगा। सही पद क्रम लगाकर ही आपको सही वाक्य बनाना है। नेक्स्ट आप इसमें देख सकते हैं सार्थकता के बारे में। इसी के बारे में हमने सबसे ऊपर में पढ़ा था कर्ता कर्म क्रिया। इसी प्रकार से आपको सभी वाक्यों को अरेंज करके लिखना रहता है और उच्चारण भी करना होता है। सार्थकता के बारे में आप देख सकते हैं जो वाक्य का कुछ ना कुछ अर्थ अवश्य होता है, जैसे इसमें सार्थक शब्दों का प्रयोग होता है। राम रोटी पीता है, ये गलत है, राम रोटी खाता है, ये इसमें सही है। अन्वय के अंतर्गत आप देख सकते हैं जो अन्वय होता है आपका, अन्वय का अर्थ होता है मेल। वाक्य में लिंग, वचन, पुरुष, काल, कारक आदि का क्रिया के साथ ठीक ठीक मेल होना चाहिए। जैसे बालक और बालिकाएं गई, अशुद्ध है ये, बालक और बालिकाएं गए, ये आपका शुद्ध होता है। जैसे कि किसी भी चीज़ों को सही प्रकार से उसके लिंग, वचन, पुरुष, काल के आधार पर ठीक से मेल होना चाहिए तो वही आपका शुद्ध वाक्य होता है। इस प्रकार से ये आपके आ जाएंगे अन्वय के अंतर्गत। ये आप, ये आपके हो गए छह प्रकार के तत्व, तो इनको भी आप याद रखेंगे। अब यहाँ तक हमने इसके पूरे वाक्य के बारे में बहुत ही डिटेल से पढ़ लिया। तो अगर इतना आपने कर लिया तो आपसे वाक्य के क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से बनेंगे। अब चलिए हम इसके जितने भी एमसीक्यूज हैं उन्हें सॉल्व करते हैं। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताएंगे कि आपके कितने क्वेश्चन इसमें से सही हुए और क्लास आपको कैसी लगी। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन आप इसमें देख सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर वन आप इसमें देख सकते हैं, सार्थक शब्दों का व्यवस्थित समूह जिसे अपेक्षित अर्थ प्रकट होता है क्या कहलाता है? वाक्य, पाठ, अनुराग या सभी। तो हमने इसमें वाक्य के बारे में ही पढ़ा है तो इसका आंसर आप इजीली लगा सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा वाक्य, जो सार्थक शब्दों का व्यवस्थित समूह होता है जिससे अपेक्षित अर्थ प्रकट होता है, यही आपका वाक्य कहलाता है। अब नेक्स्ट आप इसमें देख सकते हैं, उसने परिश्रम तो बहुत किया किंतु सफलता नहीं मिली। अब आप देख सकते हैं जो मैंने वाक्य के प्रकारों के बारे में बताए थे उससे ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप देख सकते हैं इसी प्रकार के आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो जितने भी की पॉइंट्स हैं उन्हें आप याद रखेंगे, वाक्यों के कितने प्रकार हैं उन्हें भी आप याद रखेंगे, तो इनसे ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आप इसमें देख सकते हैं जो आपका उसने परिश्रम तो बहुत किया किंतु सफलता नहीं मिली, सरल वाक्य है, संयुक्त वाक्य है या मिश्रित वाक्य या इनमें से कोई नहीं। उसने परिश्रम तो बहुत किया लेकिन सफलता नहीं मिली, तो ये आपका हो जाएगा संयुक्त वाक्य। तो मैंने जब संयुक्त वाक्य पढ़ाया था उसमें मैंने बताया था कि इसमें बहुत से उद्देश्य और बहुत से विधेय के बारे में लिखा हुआ होगा, तो वही आपका संयुक्त वाक्य होगा। मतलब कि विभिन्न प्रकार की क्रिया और कर्ताओं को इसमें उल्लेख होगा, तो वही आपका संयुक्त वाक्य कहला। जैसे इसमें देख सकते हैं आप सकते हैं उसने भी एक जो कर्ता और क्रिया है ये सभी चीज़ें हो जाएंगी, तो किंतु ये सभी जो चीज़ें हैं वो विभिन्न प्रकार की क्रिया और कर्ता इसमें दी गई हैं, तो यही आपका संयुक्त वाक्य हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आप इसमें देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री, यदि सही दिशा में परिश्रम करोगे तो अवश्य सफल हो जाओगे। सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्रित वाक्य या इनमें से कोई नहीं। तो ये आपका हो जाएगा मिश्रित वाक्य। तो मैंने जब मिश्र वाक्य पढ़ाया था तो उसमें मैंने बताया था कि जो एक आपका सरल वाक्य होगा उसके अंतर्गत एक अन्य वाक्य जुड़ा हुआ होगा, वो आपका हो जाएगा मिश्र वाक्य, जिसमें कि आपका एक जो उद्देश्य होगा और दूसरा आपका होगा विधेय। उद्देश्य आपका एक ही होगा और विधेय आपके कई प्रकार के होंगे, आपका हो जाएगा मिश्र वाक्य। तो ये सभी पॉइंट मैंने मिश्र वाक्य के बारे में आपको बताया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आप इसमें देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, ईश्वर तुम्हें सफलता दे। प्रश्नवाचक वाक्य, इच्छावाचक वाक्य, आज्ञावाचक वाक्य या विस्मयवाचक वाक्य। तो जो ईश्वर तुम्हें सफलता दे, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका इच्छावाचक वाक्य। जो आपका इच्छावाचक वाक्य है उसके अंतर्गत मैंने बताया था कि जिसमें भी आपके ब्लेसिंग से संबंधित जो क्रियाएं हों वो आपका हो जाएगा आपका इच्छावाचक वाक्य। अगर आप किसी में अपनी इच्छा प्रकट कर रहे हैं या किसी को ब्लेसिंग दे रहे हैं या शुभकामनाएं दे रहे हैं तो वो आपका हो जाएगा इच्छावाचक वाक्य। इसमें आप देख सकते हैं जो ईश्वर तुम्हें सफलता दे, आप किसी को ब्लेसिंग दे रहे हैं तो ये आपका हो जाएगा इच्छा वाक्य अंतर्गत।
तो ये सभी पॉइंट्स आप इसमें याद रखेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आप इसमें देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, जब तक वह घर पहुंचा तब तक उसके पिता जा चुके थे। ऑप्शंस इसमें दिए गए हैं मिश्र वाक्य, संयुक्त वाक्य, सरल वाक्य या इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका मिश्र वाक्य, क्योंकि इसमें एक सरल वाक्य और एक अन्य वाक्य का जो मेल हो रहा है उसी से आपका मिश्र वाक्य बनता है। तो ये पॉइंट इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा, ये ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आप इसमें देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, राम क्रिकेट खेलता है पर अच्छा नहीं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, इनमें से कोई नहीं या मिश्र वाक्य। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, संयुक्त वाक्य हो जाएगा। जो विभिन्न प्रकार के विधेय भी आते हैं और विभिन्न प्रकार के उद्देश्य भी आते हैं, तो यही इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप इसमें देख सकते हैं, वर्षा हो रही है। ऑप्शंस इसमें दिए गए हैं निषेधवाचक वाक्य, या आपका हो जाएगा विधिवाचक वाक्य, विस्मयवाचक वाक्य या आज्ञावाचक वाक्य। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, विधिवाचक वाक्य ही इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। विधिवाचक वाक्य के अंतर्गत मैंने बताया था कि इसमें किसी जो वाक्य होता है उसके बात होने का जो बोध होता है वो आपका हो जाएगा विधिवाचक वाक्य, जिसमें किसी स्वीकार्यता का बोध हो, यही सभी चीज़ें इसमें बताई थी मैंने। तो इसमें वर्षा हो रही मतलब कि स्वीकार कर रहा है ये इस बात को, तो ये आपका हो जाएगा विधिवाचक वाक्य। और इसके अंत में अगर चाहिए जैसे शब्द दिए गए हों तो ये भी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। लेकिन ये कुछ अलग प्रकार का वाक्य है, लेकिन इसमें स्वीकार्यता का बोध हो रहा है। अगर यहीं पर कुछ और अन्य वाक्य दिया गया होता और इसमें चाहिए लिखा गया होता तो ये भी आपके विधिवाचक के अंतर्गत आता। तो ये सभी पॉइंट्स आप इसमें याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, तुम मत लिखो, संकेतवाचक वाक्य, विधिवाचक वाक्य, निषेधवाचक वाक्य या आज्ञावाचक वाक्य। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, निषेधवाचक वाक्य इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। तुम मत लिखो, इसमें नकारात्मकता का बोध हो रहा है, जिसमें भी नकारात्मकता का बोध हो वो आपका हो जाएगा निषेधवाचक वाक्य। तो ये सभी पॉइंट्स आप इसमें याद रखेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आप इसमें देख सकते हैं, वाह कितना सुंदर दृश्य है। क्वेश्चन नंबर नाइन, वाह कितना सुंदर दृश्य है, इच्छावाचक वाक्य, आज्ञावाचक वाक्य, निषेधवाचक वाक्य या विस्मयवाचक वाक्य। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका विस्मयवाचक वाक्य। इसमें आप देख सकते हैं जो इस प्रकार का सांकेतिक चिन्ह दिया गया है उसे ही मैंने बताया था कि जिसमें भी इस प्रकार के चिन्ह का उल्लेख हो वो आपका हो जाएगा विस्मयवाचक वाक्य। तो ये इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इन्हीं छोटे छोटे की पॉइंट्स को आप याद करके चलेंगे तो आपके एग्जाम में आपसे अच्छे से क्वेश्चन बनने लगेंगे। अगर आपने ये सभी लेक्चर्स को अच्छे से पढ़ लिया तो आपके वाक्य के क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से बनेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे शेयर कीजिए ताकि दूसरों को भी इसका लाभ मिले, फ्री क्लासेस वो देख सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन आप इसमें देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें से कौन सा विकल्प सरल वाक्य के अंतर्गत आएगा यह आपसे पूछा गया। बस में खराबी थी इसलिए दुर्घटना हुई, प्रधानमंत्री ने कहा कि हम शांति और युद्ध दोनों के लिए तैयार हैं, छात्रा ने बहुत ओजपूर्ण स्वरचित कविता सुनाई या श्याम आया और मोहन चला गया। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका जो आपका सरल वाक्य है वो आपका हो जाएगा प्रधानमंत्री ने कहा कि हम शांति और युद्ध दोनों के लिए तैयार हैं। इसमें आपका आता है जो आपका सरल वाक्य या साधारण वाक्य होता है उसमें एक ही जो क्रिया होती है और एक ही आपका कर्ता होता है, उसे ही आपका सरल वाक्य कहा जाता है। तो इसमें आप देख सकते हैं एक ही क्रिया है और एक ही आपका कर्ता है, तो ये आपका हो जाएगा सरल वाक्य। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन, वाक्य की दृष्टि से कौन सा सही नहीं है, यह आपसे पूछा गया है। रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद किए जाते हैं, जैसे सरल, संयुक्त और मिश्र वाक्य। अर्थ के आधार पर भी वाक्यों का वर्गीकरण किया जा सकता है। उद्देश्य और विधेय वाक्य के आवश्यक घटक माने जाते हैं और क्रिया को उद्देश्य और कर्ता को विधेय कहा जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्रिया को उद्देश्य और कर्ता को विधेय कहा जाता है। ये इसमें गलत हो जाएगा क्योंकि जो क्रिया होती है उसे आपका विधेय कहा जाता है, जो क्रिया होती है इसे विधेय कहा जाता है और कर्ता को आपका उद्देश्य कहा जाता है। तो ये पॉइंट्स आप इसमें याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप इसमें देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इनमें से कौन सा मिश्र वाक्य है? प्रधान अध्यापक जी ने कहा कि कल विद्यालय बंद रहेगा। बहुत से छात्र पुस्तकालय में हिंदी व्याकरण की पुस्तक पढ़ रहे हैं। लड़के मैदान में एक सभा का आयोजन कर रहे हैं। सतीश खाना खाकर उठा और हरीश खाना खाने बैठा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मिश्र वाक्य है ये, जिसमें एक सरल वाक्य और एक अन्य वाक्य का उल्लेख हो, जैसे कि प्रधानमंत्री ने, जो प्रधान अध्यापक जी ने कहा कि कल विद्यालय बंद रहेगा, तो ये आपका हो जाएगा मिश्र वाक्य। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आप इसमें देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन, व्याकरण की दृष्टि से कौन सा वाक्य सही नहीं है? परशुराम की क्रोध अग्नि से सभी आतंकित थे। मरीज को यथा समय दवा देनी चाहिए। वह सदैव ही सत्य बोलता है। मैंने गुरुजी के दर्शन किए। जो व्याकरण की दृष्टि से सही नहीं है यह आपको बताना है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, वह सदैव ही सत्य बोलता है। तो ये इसमें बिल्कुल गलत हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आप इसमें देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, व्याकरण की दृष्टि से कौन सा वाक्य सही है? बीमारी के कारण वह उपस्थित नहीं हो सका। बसंत के मौसम में फूल खिलने से कौन रोक सकता है? सूक्ष्म निरीक्षण से हम बहुत सी बातों को सीखते हैं, या मैं वहाँ पहुँचा ही था जबकि आप आ गए। तो इसमें सही वाक्य आपसे पूछा गया है तो इसका सही वाक्य हो जाएगा बीमारी के कारण वह उपस्थित नहीं हो सका, यही इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं इसमें, इनमें कौन सा संयुक्त वाक्य है? स्वामी जी ने अपने उद्बोधन में कहा कि शाकाहारी बनो, दरवाजा खुला रह गया अतः चोर घर में घुस गए। छात्राओं ने अत्यंत सुंदर भरतनाट्यम प्रस्तुत किया, या फिर यह वही स्थल है जहाँ कृष्ण भक्त मीरा पैदा हुई थी। इसमें आपको संयुक्त वाक्य बताना है। संयुक्त वाक्य आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दरवाजा खुला रह गया अतः चोर घर में घुस गए। संयुक्त वाक्य में आपके विभिन्न प्रकार के कर्ता आएंगे, विभिन्न प्रकार के क्रिया आएंगे, तो यही इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आप इसमें देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, इनमें vaakya rachna से संबंधित कौन सा सही नहीं है? सार्थक शब्द समूह को वाक्य कहते हैं। वाक्य में कर्ता और क्रिया का महत्वपूर्ण स्थान है। उद्देश्य और विधेय वाक्य के अनिवार्य घटक है। क्रिया को उद्देश्य और कर्ता को विधेय कहते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सही नहीं है, तो यही इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि जो क्रिया है उसे आपका विधेय कहा जाता है और जो कर्ता है उसे आपका उद्देश्य कहा जाता है। तो ये पॉइंट्स आप इसमें याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप इसमें देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, बर्फ पड़ते देख हमने एक धर्मशाला में शरण ली। वाक्य है संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, सरल वाक्य या जटिल वाक्य। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये आपका हो जाएगा संयुक्त वाक्य। नेक्स्ट आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन, रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद हैं? तो आप देख सकते हैं रचना के आधार पर वाक्य के भेद हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो आपने इसके वर्ग के बारे में पढ़ा कि वाक्य के कितने भेद होते हैं, तो ये सभी चीज़ें आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो आप देख सकते हैं डायरेक्ट आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था आठ, छः, तीन या पाँच। तो जो रचना के आधार पर वाक्य के भेद होते हैं वो आपके हो जाएंगे तीन। रचना के आधार पर मैंने बताया था तीन प्रकार के आपके भेद होते हैं वाक्य के, ये आप इसमें याद रखेंगे। नेक्स्ट आप इसमें देख सकते हैं संयुक्त वाक्य है, अशोक पुस्तक पढ़ता है, अशोक पुस्तक पढ़ता है और कमला पढ़ रही, जब पानी बरसता है तब मेंढक बोलते हैं, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अशोक पुस्तक पढ़ता है और कमला पढ़ रही, ये आपका हो जाएगा संयुक्त वाक्य। नेक्स्ट आप इसमें देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मिश्र वाक्य का उदाहरण नहीं है। नहीं है ये आपसे पूछा गया। उसने कहा कि मैं निर्दोष हूँ, जो लड़का गाता है वह आ रहा है, यह कच्चा आम है इसलिए खट्टा है, बादल खूब गरजे किंतु बरसे नहीं। तो जो मिश्र वाक्य का उदाहरण नहीं है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बादल खूब गरजे किंतु बरसे नहीं, ये आपका हो जाएगा मिश्र वाक्य का उदाहरण जो नहीं है, यही आपका इसमें सही हो जाएगा। ये सभी जो है मिश्र वाक्य के उदाहरण है, यही नहीं है, इसीलिए ये सही हो जाएगा। तो यहाँ तक हमने जो vaakya rachna है उसके बारे में बहुत ही डिटेल से पढ़ा। तो अगर इतना आपने कर लिया तो आपके एग्जाम में अच्छे से आपके क्वेश्चन बनने लगेंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे शेयर कीजिए क्योंकि ये सभी आपकी फ्री क्लासेस हैं, और लाइक कमेंट ज़रूर कीजिए। कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि आपके कितने क्वेश्चन इसमें से सही हो, और जिन्होंने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए, और जिन्होंने भी इन सभी की पीडीएफ चाहिए वो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you and take care.